जैसा कि आप समझ चुके हो कि इस वीडियो में हम स्मॉल g का वैल्यू कैलकुलेट करने वाले हैं। इस वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए हम इस फॉर्मूला को यूज करने वाले हैं या फिर इस रिलेशन को यूज करने वाले हैं। तो चलिए रिलेशन को एक बार मैं खुद से लिख लेता हूं। G is equal to GM by R square। अब ये रिलेशन डेराइव कैसे हुआ, इस पे मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दी हुई है, आप उसे जाकर के डेफिनेटली चेकआउट कर लेना। तो चलिए इस रिलेशन को यूज करके हम फाइंड करते हैं स्मॉल g का वैल्यू जो है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब देखिए इसका वैल्यू फाइंड करना बेहद सिंपल है। इन सारे वैल्यूज को आप सब्स्टिट्यूट कर दो। वैसे मैं बता दूं इस कैपिटल G का मतलब है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है 6.67 into 10 to the power -11। तो मैंने उसे लिख लिया। और अब m का वैल्यू होता है, m का मतलब क्या है, मास ऑफ the earth. तो मास ऑफ the earth कितना होगा ये बताइए, ये हम सबको याद होना चाहिए। ये है 6 into 10 to the power 24 kg। आप चाहो तो यूनिट बिल्कुल लिख सकते हो। होल डिवाइडेड बाय r का मतलब है रेडियस, राइट। तो रेडियस कितना होता है अर्थ का? अर्थ का रेडियस है 6400 किलोमीटर या फिर 6.4 into 10 to the power 6 metre, क्योंकि हमें यहाँ SI unit में लेना है इसलिए मैंने इस वैल्यू को लिखा और स्क्वायर तो करना ही होगा। बस अब इसे केयरफुली सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो चलिए मैं सिंप्लीफाई करके शो कर देता हूँ। सिंप्लीफाई का मेरा अंदाज यही होता है। मैंने लिखा 6.67 इंटू 6 मैंने लिखा डिवाइडेड बाय 6.4, क्योंकि स्क्वायर है इसलिए मुझे दो बार लिखना होगा, 6.4 इंटू 6.4, राइट। अब सारे जो 10 के पावर्स हैं उसको मैं लिख लेता हूं। 10 to the power -11 ये हो जाएगा प्लस 24 और ये 6 2 12 हो जाएगा और ऊपर आएगा तो -12। अब इसे केयरफुली आप सिंप्लीफाई कर लो। देखो दोनों डेसिमल ऐसे ही रिमूव हो जाएंगे, थोड़े बहुत कैंसिल भी होंगे। इसके बाद जब इसे सिंप्लीफाई करोगे तो ये होगा 0.977 इंटू, और ये तो आप बिल्कुल देख ही रहे हो ये है 10, राइट। ये आप देख लो आराम से, 23 नेगेटिव में हो रहा है और पॉजिटिव में 24, तो ऑब्वियसली 10 टू the power 1 होगा, तो 1 लिखते नहीं है हम लोग। और अब जब इसे 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये होगा 9.77। थोड़ा सा राउंड अप कर लीजिए तो ये होगा 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये है ऐसा यूनिट एक्सेलरेशन का, और स्मॉल g भी एक एक्सेलरेशन ही है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो 9.8 क्या है? ये है acceleration due to gravity on the surface of earth.
अर्थ के सरफेस से अगर आप ऊपर जाओगे या नीचे आओगे तो उस केस में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ये चेंज हो जाएगा। Even on the surface of earth भी ये थोड़ा बहुत चेंज होता है, लेकिन अभी हमारा टॉपिक वो नहीं है। So anyhow, that's all about this lecture. Thank you.